नमस्कार दोस्तों, मैं हूं डॉक्टर purnima rastogi और आप मेरा चैनल क्लासिकल होम्योपैथी देख रहे हैं। फ्रेंड्स, आज मैं आपको fibromyalgia के बारे में बताऊंगी। माइल्जिया, माइल्जिया को मस्कुलर पेन भी कहते हैं और fibromyalgia मीन्स एक से ज़्यादा मसल्स का इन्वॉल्वमेंट होना। ये fibromyalgia में पूरी बॉडी में पेन होता है, इसमें एक से ज़्यादा मसल्स इन्वॉल्व होते हैं, इसमें कुछ ट्रिगर पॉइंट्स होते हैं जो आपके शरीर को इफेक्ट करते हैं और आपको पेन होता है। ये एक कॉमन बीमारी है जो मसल्स के साथ साथ सॉफ्ट टिश्यूज़ को भी परेशान करती है, उसमें दर्द होता है और धीरे धीरे करके ये एक छोटे से पॉइंट से पूरी बॉडी में स्प्रेड करती जाती है। ये एक एक्यूट भी सिम्टम भी हो सकता है और क्रॉनिक भी हो सकता है। इसमें पूरी बॉडी में पेन होता है, पेशेंट पूरी बॉडी के मसल्स में स्टिफनेस फील करता है। स्टिफनेस के साथ साथ उसको थकान, सुस्ती, दर्द, sleep disturbances, headache, vomiting, anxiety, यहाँ तक कि डिप्रेशन की भी शिकायत उसको हो जाती है। तो ये एक प्रकार का सिंड्रोम है जिसमें हम ये कह सकते हैं कि इसमें जो अच्छे केमिकल्स होते हैं वो कम हो जाते हैं और जो बॉडी के बुरे केमिकल्स होते हैं वो बढ़ जाते हैं। अब स्पेशली ये सारे उम्र के लोगों को हो सकता है, बच्चों से लेकर के बड़ों तक हो सकता है, लेकिन आमतौर पर ये महिलाओं में देखा गया है, वो भी मिडिल एज की जो महिलाएं होती हैं, जो थर्टी से फिफ्टी के बीच में होती हैं, उनको ज़्यादातर ये बीमारी होती है। फ्रेंड्स, अभी तक इसका कोई कारण पता नहीं लगाया जा चुका है, लेकिन कुछ प्रयोगों के आधार पर हम ये कह सकते हैं कि जो हमारी बॉडी में पेन रिसेप्टर्स होते हैं, जो रीढ़ की हड्डी से मस्तिष्क तक पेन के पेन के स्टिमुलाई को लेकर के जाते हैं, जिससे हमें ये पता चलता है कि हमें पेन हो रहा है, वो रिसेप्टर्स डिस्टर्ब हो जाते हैं। इसमें कुछ chemical imbalance होता है जिसकी वजह से जो पेन स्टिमुलाई होती है वो एम्पलीफायर का काम करने लग जाती है। इसके लिए जरा सा भी दर्द होता है अगर, तो हमें बहुत ज़्यादा फील होता है, क्योंकि अगर हमें छोटा सा पेन होता है तो वहाँ पे केमिकल डिस्टर्बेंसेस इतने ज़्यादा हो जाते हैं कि वो नोनिसेप्टर्स यानी कि जो पेन की स्टिमुलाई को हमारे ब्रेन तक पहुँचाता है उसको बहुत ज़्यादा सिग्नल्स मिलने लग जाते हैं केमिकल्स की अधिकता की वजह से, और वो हमें छोटे से भी पेन को बहुत बड़ा करके बताता है। इसको हम इस तरीके से समझ सकते हैं कि अगर हम माइक में धीरे से भी बोलते हैं तो हमें आवाज़ बहुत तेज़ सुनाई देती है। सेम नोनिसेप्टर्स भी एम्पलीफायर का काम करने लगता है और हमें पेन बहुत ज़्यादा फील होता है, जिसकी वजह से पेशेंट कभी भी अपने पेन के बारे में एक्सप्लेन नहीं कर पाता है। कितने भी टेस्ट करा लो, सारे टेस्ट नॉर्मल होते हैं। इन इसके लिए किसी भी प्रकार का टेस्ट नहीं बना हुआ है। पेशेंट हमेशा अपने दर्द से परेशान रहता है, वो हमेशा यही सोचता रहता है कि मुझे पेन हो क्यों रहा है जब सारे टेस्ट नॉर्मल हैं। इस बीमारी को डायग्नोज करने के लिए हमें अनदर बीमारियों को एक्सक्लूड करके तब बताना पड़ता है कि ये fibromyalgia है। अब इसके टेंडर पॉइंट्स क्या हैं जो ट्रिगर होते हैं। फ्रेंड्स, ये बीमारी किसी भी वजह से ट्रिगर हो सकती है, जैसे कि अगर आपको आपकी फैमिली में किसी को अनुवांशिक तौर पर ये बीमारी अगर है तो आपको भी हो सकती है, या फिर कोई बड़ा एक्सीडेंट हुआ हो जिसमें आपको चोट लगी हो तो कुछ सालों बाद भी ये बीमारी आपको आपकी बॉडी में मिल सकती है, या फिर आपको कोई सर्जरी आपकी हुई हो उसकी वजह से भी हो सकता है, और अगर आपको नींद पूरी नहीं होती है तो भी ये हो सकता है, और अगर आपकी कंडीशन डिप्रेशन में है तब भी ये बीमारी हो सकती है। अब मैं आपको इसके कुछ टेंडर पॉइंट्स बताती हूँ, जैसे जॉ के नीचे, ब्रेस्ट के अपर एजेस पर, और बगल में साइड में राइट साइड लेफ्ट साइड, और दोनों एल्बोज पर, और हिप जॉइंट्स पर, नीचे बैक पर, नी जॉइंट्स पर, एल्बोज पर, एंकल्स में, ये सब कुछ ट्रिगर पॉइंट्स हैं जिस पर आपको ये पेन फील होता है। अब इसके लक्षण क्या-क्या हैं? तो इसके लक्षण में आप मेनली देखेंगे कि ये पूरी बॉडी का वाइड स्प्रेड पेन होता है, इसमें बहुत ज़्यादा थकान होती है, नींद नहीं पूरी होने की वजह से भी ये बीमारी हो सकती है, और ये बहुत ज़्यादा सोने से भी हो सकती है। सोने के बाद उठने से, उठने पर थकान महसूस होती है, बहुत ज़्यादा पेशेंट अपने आप को थका हुआ रेस्टलेस फील करता है, और इसका जो उसके कारण उसको एंग्जाइटी होती है। कभी-कभी पेशेंट अपने पेन के बारे में एक्सप्लेन ही नहीं कर पाता है, जिसकी वजह से वो डिप्रेशन में भी चला जाता है। और इसके साथ ही कुछ एसोसिएटेड symptoms भी होते हैं साथ में इसके, जिसमें पेशेंट बहुत ज़्यादा थकान होता है। इस बीमारी के साथ साथ उसको इरिटेबल बॉवल सिंड्रोम्स, सिंड्रोम्स हो जाते हैं, जैसे कि उसको बहुत ज़्यादा कॉन्स्टिपेशन हो जाता है, या फिर कई बार उसको डायरिया होने लग जाती है। इसकी वजह से उसको हेडेक भी हो जाता है, स्पेशली फ्रंटल हेडेक होता है। हेडेक की वजह से उसको वॉमिटिंग भी फील होने लग जाती है, और पेशेंट बहुत ज़्यादा रेस्टलेस होने लगता है और उसके कुछ भी समझ में नहीं आता है कि वो क्या करे, तो वो बहुत ज़्यादा इरिटेबल हो जाता है और उसकी मेमोरी लॉस होने लग जाती है, शॉर्ट टर्म मेमोरी लॉस होती है, उसको कई सारे स्किन की प्रॉब्लम होने लग जाती है, और वो हर समय रेस्टलेसनेस फील करता रहता है, चलता रहता है इधर से उधर, या फिर वो ये सोचता है कि बस मैं पड़ा पड़ा सोता ही रहूँ, मुझसे कोई किसी भी तरीके की बात ना करे। अब मैं आपको ये बताती हूँ कि एस फ्रेंड्स, इसमें मेडिसिन्स का रोल बहुत ज़्यादा नहीं होता है, लेकिन सिम्टोमेटिक तरीके से मेडिसिन दी जा सकती है, लेकिन इसमें कुछ management बेस्ट है जिसको आप कर सकते हैं। उसमें से पहला तो ये है कि आप एक्सरसाइज करिए, उसमें आप प्लैंक्स लगा सकते हैं, पुशअप कर सकते हैं, क्रंचेस कर सकते हैं, कुछ दूरी पर आप साइकिलिंग कर सकते हैं, कुछ लंग्स की एक्सरसाइज कर सकते हैं, धीरे धीरे करके दौड़ना शुरू कर सकते हैं। इसमें दूसरा management ये होता है कि इसमें डीप टिश्यू मसाज की जाती है। डीप टिश्यू मसाज में आपका जो मसाज होता है वो पर्टिकुलर एरिया पर बहुत देर तक मसाज किया जाता है, जिसकी वजह से आपको रिलीफ मिलता है। फिर तीसरा management फ्रेंड्स ये है कि अल्ट्रासाउंड फिजिकल थेरेपी मसाज भी एक तरीके का होता है, जिसमें अल्ट्रासाउंड मशीन में देख करके आपको टिश्यूज़ पर मसाज दी जाती है, जिससे भी आपको pain में आराम मिलता है। और चौथा है कि टेंस यूनिट इलेक्ट्रोड्स, इसमें भी कुछ इलेक्ट्रोड्स होते हैं जिसमें पैड्स लगे होते हैं, जहाँ पे भी आपका pain होता है वहाँ पर उसको इसको चिपका दिया जाता है और ये इलेक्ट्रोड्स की वजह से जो वेव्स होती हैं, इलेक्ट्रोड्स होती हैं, वो पूरी बॉडी में फैल जाती हैं और वो pain वाले स्टिमुलाई को ब्रेन तक ले जाने में रोकती हैं, उन केमिकल्स को कम करती हैं, जिससे आपको pain में बहुत आराम मिलता है। और पांचवा management ये है कि आप स्विमिंग करके बॉडी को स्ट्रेच कर सकते हैं, जिसकी वजह से भी आपके केमिकल्स pain बढ़ाने वाले कम होते हैं और आपकी बॉडी में pain कम फील होता है। इसके साथ ही मैं आपको कुछ होम्योपैथिक ट्रीटमेंट बता देती हूँ, जिसमें सबसे पहला है माइक्रोटीनियम थर्टी। माइक्रोटीनियम थर्टी की थ्री ड्रॉप्स आप दिन भर में तीन बार दो दो बूंद ले सकते हैं अगर आपके जॉ में या फिर जबड़े में pain है तो। और दूसरी मेडिसिन फ्रेंड्स ये है कि सैंगुनेरिया सैंगुनेरिया टू हंड्रेड टू ड्रॉप्स आपको दिन भर में सुबह शाम अपने टंग पे लेनी है। इस मेडिसिन को आप तब ले सकते हैं जब आपकी पूरी राइट साइड अफेक्टेड हो। फिर तीसरी मेडिसिन बहुत अच्छी आती है होम्योपैथी में फ्रेंड्स, उसका नाम है ब्रायनिया अल्बा। ये ब्रायनिया अल्बा थर्टी, इसकी भी आप टू टू ड्रॉप्स दिन भर में तीन बार ले सकते हैं। इसको आप तब ले सकते हैं जब आपकी पीठ में बहुत ज़्यादा दर्द हो। और चौथी मेडिसिन फ्रेंड्स है रस्टॉक्स। रस्टॉक्स थर्टी जब आपकी पीठ से लेकर के निचले स्तर तक पूरी बॉडी में pain हो रहा हो तब आप ले सकते हैं। और इन दवाइयों के साथ साथ आप एक्सरसाइज करिए, व्यायाम करिए, अपने खाने पीने की खाने पीने की चीज़ों में बदलाव करिए और अपने रहन सहन में बदलाव करिए, आपकी लाइफ स्टाइल अपनी चेंज करिए। आप मुझसे भी परामर्श ले सकते हैं, मेरा जीमेल आईडी वीडियो में दिया हुआ है, आप मुझे कमेंट बॉक्स में भी पूछ सकते हैं। फ्रेंड्स, अगर मेरी वीडियो आपको पसंद आई हो तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।